तो भाई देखो, मैं आता हूँ झारखंड से। झारखंड में भी अगर मैं तुम्हें थोड़ी सी डिटेल में बताऊँ तो अगर तुमने गैंग्स ऑफ वासेपुर मूवी देखी होगी और तुम्हें पता है कि वासेपुर कैसा शहर है, तो ऐसा समझ लो कि मैं वासेपुर से भी एक डेढ़ घंटे के दूर पे रहता हूँ, तो तुम्हें समझ में आ गया होगा कि वो कैसा शहर है। मैंने अपनी ज़िंदगी में ना कभी मॉल्स देखे हैं, मैंने अपनी ज़िंदगी में ना कभी मल्टीप्लेक्सेस देखे हैं, मैंने ये पार्टीज़ क्या होती है, ये कैफ़ेज़ क्या होते हैं, ये पिज़्ज़ाज बर्गर मैंने कभी खाए ही नहीं थे। और मेरे क्लास ट्वेल्थ में आ गए अच्छे मार्क्स, तो क्लास ट्वेल्थ में मार्क्स अच्छे आ गए तो मैंने एडमिशन लिया दिल्ली यूनिवर्सिटी में। Delhi University, if you don't know, is India's one of the top most universities, और उसमें भी मेरा एडमिशन इंडिया के one of the top most colleges में हो गया। अब एडमिशन तो ले लिया और मैंने शिफ्ट करा सीधा झारखंड से दिल्ली, और वहां पे शुरू हुआ मेरे depression का बहुत तगड़ा गेम। तो भाई देखो, बात इतनी सी है ना कि मैंने अपनी ज़िंदगी में एक चीज़ बड़े अच्छे से सीख ली इस चीज़ से कि never try to fit yourself in the crowd if that crowd is not made for you. और मैंने अपने कॉलेज के पूरे छः महीने इसी में बर, बर, बर्बाद किए। छः महीने क्या, ऑलमोस्ट आठ से नौ महीने मैंने इस चीज़ में बर्बाद किए हैं। और अगर लॉकडाउन नहीं होता तो मेरे को इस चीज़ की रियलाइजेशन कभी नहीं होती कि मैं कितनी बड़ी गलती कर रहा हूँ। खैर, कहानी पर आते हैं, एक्चुअली हुआ क्या। तो देखो, जब कॉलेजेस होते हैं ना, तो कॉलेजेस ऐसे होते हैं जहां पर खासकर जब मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी जैसे कॉलेजेस की बात करता हूं तो वहां पर सीन क्या होता है ना कि वहां पर हर टाइप के लोग आते हैं, बड़े शहर से, छोटे शहर से। और अनफॉर्चुनेटली मैं उस छोटे शहर वाले क्राउड का पार्ट था जिसको चीजों में एडजस्ट होने में बहुत टाइम लगता था। मतलब you can imagine कि अगर तुम किसी एकदम छोटे से शहर से सीधा दिल्ली में जाते हो, वो भी अपनी जिंदगी में पहली बार अपना घर छोड़ के, तो तुम्हें कितने सारे स्ट्रगल्स का तुम्हें सामना करना पड़ता है। हर साल बहुत सारे बच्चे करते हैं। पर मेरे साथ एक बड़ी दिक्कत है कि मेरे अंदर एंथुसियाज्म बहुत था, पर वो एंथुसियाज्म को मैं ऑनलाइन ला नहीं पा रहा था। तो हमारे कॉलेज में ना बहुत सारे क्लब्स होती है। वो क्लब्स का मतलब ये होता है, अगर तुम्हें नहीं पता, कि बेसिकली वो कुछ बीस तीस लोग मिलके कुछ कुछ काम करते हैं, तो वो कॉलेजेस में डिफरेंट क्लब्स होती है। तो मैंने अप्लाई करा अपने कॉलेज में पंद्रह से सोलह क्लब्स में, और you won't believe, मेरे को सबने बाहर कर दिया, हर एक क्लब ने। और मेरे दिमाग में घूमने लगा Stress. एक तो मेरे कॉलेज में दो दोस्त नहीं होते थे। पहला रीजन था ही मेरी ये स्टैमरिंग, मैं क्लास में कभी बोल नहीं पाता था। मेरे को तो ऐसा लगता था कि मेरे क्लास के पूरे स्टार्टिंग के तीन चार महीने लोग मेरे को ढंग से ढंग से क्या, मेरे से किसी ने बात ही नहीं की थी आज तक। तो एक फैक्टर तो वो था। दूसरा कि मेरे खुद की शाइनेस, मैं इतना ज़्यादा शाई हूँ क्योंकि जो जो मेरा स्कूल था वो भी मेरा बॉयज़ स्कूल था, मेरी जो कोचिंग थी वो भी मेरी बॉयज़ कोचिंग थी। तो ये जो को एड वाली चीज़ थी मैंने कभी ज़िंदगी में देखी नहीं ना मेरे कोई घर पे बहन है। फीमेल इंटरेक्शन अपनी मम्मी को छोड़ के कभी रहा ही नहीं है लाइफ में। तो इन रीजंस की वजह से मेरे कॉलेज में कोई दोस्त भी नहीं था और कॉलेज के क्लब्स ने मुझे बाहर बाहर कर दिया था। तो that started getting me into that loop of depression. मेरे को ऐसा लगने लगा कि मैं यूजलेस हूँ और मैं जानबूझ के वहां पर जितने लोग थे जो बड़े शहरों के थे, जिनकी एक्सपोजर अच्छी रही है, जिनकी अपब्रिंगिंग काफ़ी ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड रही है। मैं जानबूझकर कोशिश करता था कि उनसे बात करूं, उनमें घुसूं। But one thing I was not realizing that those people were not made for me. मैं हर उस चीज़ को ट्राई करने लगा जिसमें मेरा इंटरेस्ट बिल्कुल भी नहीं था। मैंने इन सेक्टर्स पे, जैसे फाइनेंस हो गया, मैंने उन सेक्टर्स पर ट्राई मारा जिनमें मेरा इंटरेस्ट था ही नहीं। What I lost in that, वो जो अभी मीम मीम चल रहा है ना, in search of gold we lost the diamond, तो actually I was doing the same thing कि मैं इन सब के चक्कर में मैं वो चीज छोड़ रहा था जहां पर मेरा एक्चुअल इंटरेस्ट लाई करता है। Marketing, branding, startups, consultancy, YouTube, social media, this that. और फिर धीरे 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 करके मैं उस depression के लूप में भाग गया जहां पर मेरे को कोई आइडिया नहीं था कि मैं जिंदगी में क्या कर रहा हूं। हर रात रो, रोता था मैं, लिटरली हर रात रोता था, क्योंकि तुम अगर पूरे कॉलेज के छह महीने पूरा अकेला बिताओगे, और जब मैं कह रहा हूं अकेला तो मतलब लिटरली अकेला, I did not have even a single friend. मैं अकेला रहता था अपने पीजी यानी हॉस्टल, हॉस्टल से कॉलेज, कॉलेज से हॉस्टल अकेला जाता था। मैं अपने कॉलेज को ढंग से मैंने एक्सप्लोर तक तक नहीं किया था आज तक, जहां भी गया हूँ अकेले गया हूँ, because वो चीजें मेरे अंदर इतनी घर कर गई थी, मुझे ऐसा लगता था कि मैं यूजलेस हूँ, मुझे ऐसा लगता था कि मैं मैं बैकस्टैप कर रहा हूँ अपने फैमिली को, this that. तो बहुत सारी चीजें मन में घूमती रहती थी। Then मेरे कॉलेज का पहला सेमेस्टर ओवर हुआ और उसके बाद भी मेरे साथ वो स्टेट था, मैं अभी भी अपने कॉलेज की एक भी क्लब में नहीं था। Then उसी के बीच में मैंने ज्वाइन करा एक और यूट्यूब का फर्म, एक और यूट्यूब का चैनल, जहां पर मैं एज एन इंटर्न का काम करता था। मैं उनके थंबनेल्स, उनकी एडिटिंग, उनकी मार्केटिंग, ब्रांडिंग, सोशल मीडिया, मैं सब कुछ हैंडल करता था। एंड ग्रेजुअली what happened कि I stopped valuing the work I was doing. मुझे ऐसा लगता था कि मैं जो कर रहा हूँ ये सारा यूट्यूब का काम, ये बेकार काम है, ये सब किसी काम का नहीं होता, और जो वो लोग कर रहे हैं वो अच्छा काम है। और मुझे ऐसा लगने लगा कि मैं यूजलेस हूँ, यहाँ पर मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है। धीरे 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 करके जब मैं कॉलेज में धीरे धीरे इन्वॉल्व होते गया, जब मैंने चीज़ों को देखा, मैंने एक्चुअल इंडस्ट्री को देखा, और जब मैं उस यूट्यूब चैनल में इंटर्न से प्रमोट होकर मैं प्रॉपर वहाँ पे काम करने लगा, तो मेरे को इस बात की रियलाइजेशन हुई कि actually the things are totally opposite. मैं जो यूट्यूब चैनल्स की कंसल्टेंसी करता था और उस टाइम तक मैंने अपना थोड़ा सा बेस इतना अच्छा बना लिया था कि मेरी काफ़ी अच्छी खासी रिस्पेक्ट होने लगी थी, तो मेरी कंसल्टेंसी की इतनी वैल्यू थी वहां पर कि अब मुझे ऐसा फील होने लगा कि एक्चुअली में what I was doing was much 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 better and valuable than what these guys are doing in college clubs, या फिर what these guys are doing in the name of productive work. So फिर मुझे धीरे धीरे करके ये बात को एक्चुअली समझ में आने लगी कि भाई do not try to fit in the crowd. मेरा जब लॉकडाउन हुआ मैं उस टाइम तक भी थोड़े से depression में था, क्योंकि मुझको उस टाइम भी लगता था कि यार अब तो लॉकडाउन हो गया, अब तो मेरे और भी दोस्त बनेंगे ही नहीं। पर धीरे धीरे करके लॉकडाउन में जब ऑनलाइन और बढ़ने लगा, मैंने और यूट्यूब चैनल्स की कंसल्टेंसी करनी स्टार्ट करी, तो मेरे को और बात अच्छे से समझ में आई कि no, I was trying to fit in the crowd that was never made for me. मैं उन फील्ड्स में उन लोगों के साथ बात करने की कोशिश करता था जो मेरे कॉलेज में है। Those are people who are just not made for me. मेरा जो इंटरेस्ट है वो एक अलग स्टैंडर्ड पर लाई लाई करता है, मेरा जो इंटरेस्ट है वो एक अलग एस्पेक्ट में लाई करता है। अब वो एस्पेक्ट कॉलेज में बाकी लोग जिस लाइन पे जा रहे हैं उससे बहुत बहुत अलग है। अब मैं इस पे पास होऊंगा या फेल होऊंगा वो तो मुझे नहीं, नहीं, नहीं पता, लेकिन what I learn is that if I would have been trying to fit into that crowd अभी तक तो मैं आज भी depression में रहता। जब जैसे लॉकडाउन हुआ तो मैंने अपनी लाइफ का पहला स्टार्टअप खोला and that received the kind of response which I have never ever imagined. और उसके बाद मुझे इस चीज की रियलाइजेशन हुई कि yes, I am not useless. What I am doing is actually a work which a lot of people cannot do, and I say this in full faith. और मेरे धीरे धीरे करके जो इनसिक्योरिटीज थी वो गायब गायब होने लगी। They are still with me, I am still trying to overcome those insecurities because बहुत सारे रीजंस होते हैं जब तुम कॉलेज में होते हो, if you are in college you will understand. पर स्टिल धीरे धीरे करके I am regaining that lost faith in me कि no, I am not useless. What I am doing is a work and that is one of the most valuable work this country is gonna imagine in the next five or ten years. तो भाई देखो, बात सिर्फ इतनी सी है, मेरे depression में जाने का, मेरे हर रात रोने का, मेरे इस चीज को समझने और ना समझने का कारण बस इतना सही था कि मैं अपने आप को सोचता था कि बाकी लोग जो कर रहे हैं मैं उसमें जाऊंगा और मैं जो करता हूं वो वो रॉन्ग है। Which you should understand. If you are doing some work for which you are passionate about, let just forget about whatever else is doing. वो करो जो तुम्हें अच्छा लगता है। मेरी वाली गलती मत करना है, तुम भी depression में जाओगे, हंड्रेड परसेंट जाओगे। और मैं गया और मेरे को पता है कि वो मैंने अपनी जिंदगी के आठ नौ महीने कैसे वेस्ट किए हैं। एक बंदा जो छोटे से शहर से आके सीधा दिल्ली में आता है और जब तुम अकेले वहां पर रह के depression में जाते हो, जब तुम्हें कुछ समझ नहीं आता, ना तुम्हारे दोस्त है, ना तुम्हारा कहीं पे काम चल रहा है, ना कुछ, तो तुम्हें वो बात समझ में आएगी कि वो मेंटल स्टेट क्या कैसा होता है। और क्योंकि मैं उस मेंटल स्टेट में रह चुका हूँ और अब मैं उस मेंटल स्टेट से ऑलमोस्ट बाहर आ चुका हूँ, तो मुझे पता है कि वो चीज़ होती क्या है। तो भाई देखो, मेरे बाल खराब हो गए। तो, तो, तो भाई देखो, बहुत सिंपल सी बात है, अगर तुम किसी चीज को लेके पैशनेट हो उसमें जान लगा दो, जो होगा वो देखा जाएगा। At this point of time I am focusing myself on content creation and the work I do in offline. मेरे को फर्क नहीं पड़ता मैं ऐसे दो साल बाद, एक साल बाद, छह महीने बाद फेल होऊंगा, पास होऊंगा, I don't care, but at least I would not regret in the future कि भाई मैंने ये चीज, मुझे ये करने का बहुत मन था और मैंने की नहीं, जस्ट because मेरे आसपास के लोग किसी और चीज में लगे थे। तो stop getting into the rat race. तो guys, that was the story of my depression. If you like my story यार मेरे को बताओ, I do more of them, क्योंकि ऐसी बहुत कहानियां, ये तो इवन वन परसेंट भी नहीं है जो I have to share with you guys. तो चैनल को सब्सक्राइब करो, I post analytical spiritual videos. That is it from my side. Video को शेयर कर दो and I will see you in next one. Thank you and bye.